हलो स्टूरेंट्स नेक्स्ट कोशन करेंगे कोशन नम्बो फाइब आई बाइब टीवी फॉर रूपिल्स तैन थाउजंड बाइब मेंज खरीदा है तो यह क्या होगे इसकी कॉस्ट प्राइज 10,000 and sell it at profit of 20% how much money do I get for it आपने कोई चीज खरीदी है और उसको आपने profit पे बेज दिया लेकिन profit इन रूपिस में देने की बजाए किसमें गिवन है profit percentage में तो हमें find करना है कि मैंने से कितने का बेचा जो मुझे 20% profit हुआ सो राइड आउं cost price of TV cost price of TV कितनी है cost price 10,000 में आपने इसे खरीदा था profit percent given है profit is 20% हमें पता है profit percentage किसके equal होती है profit upon cost price multiply by 100 profit percentage लिखे है कितनी percentage है 20 profit हमें find करना है amount में cost price है 10,000 multiply by 100 यहां तक clear है सबसे पहले हमें TV कितने का खरीदा it means cost price given है 10,000 और उसे जो profit हुआ उसे बेचने पे वो percentage में given है कि 20% profit हुआ profit percentage find करने का में पास formula है profit upon cost price multiply by 100% क्योंकि percentage है दोनों तरफ तो हमने percentage क्लिखा profit percentage कितनी है 20% अगर इधार भी percent होगा percent होगा चैंसल हो जाएगा तो 20 profit cost price 10,000 multiply by 100 अब इससे स्वार्फ करेंगे 20 से 20 कैंसल हो गई 20 multiply by 100 यह टामिदर डिनॉमिनेटर में है divide हो रही है जब equal के दूसरी तरफ जाएगी तो क्या होगी multiply so profit कितना है हमाने पास profit profit is equal to rupees 2000 तो 2000 rupees का profit हुआ हमें जो profit था percentage में given था अब हमने रूपिस में बताया कि 2000 rupees का profit हुआ profit कप होता है जब selling price greater होता है cost price से तब ही profit होगा so profit is equal to selling price minus cost price यही formula होता है कोई भी चीज़ पे profit कप होगा अगर आपने उसको कम में खरीदा और जादा में बेच दिया तब ही profit होगा it means selling price जब cost price से जादा होगा so selling price तो हमें find करना है cost price हमें पता है TV का 10,000 profit भी amount में पता है अब 2000 यह वाली term इस तरह आएगी sign change होगा plus 10,000 is equal to selling price so 10 plus 2 12,000 आगया selling price यह हमारे पास आया selling price therefore I sell it at price of Rs. 12,000 कि अगर मुझे 20% का profit हुआ तो मैंने कितने में बेच आओगा TV 12,000 रुपी से एक बार दबार से discuss करते हैं cost price हमें दी है TV की कि हमने इतने amount का खरीदा 10,000 का खरीदा अब हमने उस TV को बेच दिया और बेचने पे profit हुआ 20% सबसे पहले हम amount रुपिस में निकालेंगे percentage वाला और profit percentage का हमारे पास formula है profit upon cost price multiply by 100 profit percentage कितनी है 20% so 20 profit upon cost price multiply by 100 2 zeros cancel हो गई यह time इदर जाके क्या होगी multiply होगी so 20 multiply by 100 2000 profit हुआ तो profit amount हमारे पास आगया कितना 2000 अब किसी भी चीज़ पे profit कब होगा जब उसका selling price cost price से जादा होगा अगर आपने कोई चीज 5 रुपे की खरीदी और 10 में बेच दिया तबी तो profit होगा तो selling price cost price से जादा होगा profit किसके equal होता है selling price minus cost price profit term में पता है cost price पता है selling price की value fine करने यह term negative है जब equal के दूसरी तरफ चाहेगी sign change होगा plus होगया तो selling price आया 12,000 means TV आपने कितने का बीचा 12,000 रुपेस में clear next पर चले next question क्या है जू ही sells a washing machine for rupees 13,500 sells mean उसने बेची this is the selling price selling price है इतने में उसने चीज बेच दी she losses 20% in bargain bargaining में 20% उसे कम करना पड़ा loss हुआ उसे what was the price at which she bought it तो उसने कितने में खरीदी थी सो स्कार्ट करते सेलिंग प्राइज आफ वर्शिंग मेशीन सेलिंग प्राइज आफ वर्शिंग मेशीन कितने की बेची रुपेस 13,500 लॉस हुआ पर्सेंटेज में लॉस पर्सेंटेज लॉस पर्सेंटेज कितने हुई 20% जिस तरह हमें प्रिविएस कुर्शन में प्रॉफिट पर्सेंटेज गिवन थी 20% ही थी I think yes तो उसी तरह से हमाई पास loss को फाइंड करने का भी फार्मूला है loss पर्सेंटेज किसके इक्वल होता है loss upon cost price multiply by 100 लेकिन अब इस केस में तो हमें cost price पता ही नहीं है हमें cost price ही तो फाइंड करना है so let the cost price of washing machine let the cost price of washing machine is equals to rupees x कोई भी हमने मानलिया माऊंट x मानलिया हुशे let cost price of washing machine is rupees x now loss percentage is 20% loss हमें find करना है amount में rupees में cost price हमने माना x यह इदर जाके multiply होगा 20x और यह term multiply है तो left hand side आएगी divide होगी that is equals to loss 20,500 तो loss किसके equal आया x upon 5 यहां तक clear है क्या क्या हमने हमें दी थी washing machine का selling price 16,500 उस पे loss हुआ 20% का loss percentage loss upon cost price multiply by 100 कितनी परसें दे जाए 20 cost price इस केस में हमें नहीं पता हमें find करना है तो हमने माल लिया let the cost price of washing machine be rupees x कि x amount में x rupees में उसने washing machine खरी दी थी तो x आगया cost price की जगा x उस तरफ जाएगा 20 से multiply होगा 100 डिवाइड होगा 20 into 5 is 100 so x upon 5 आया loss का amount अब किसी भी चीज़ पे loss कब होता है loss कब होता है जब cost price ज़्यादा है और selling price कम है तभी तो loss होगा अगर आपने कोई चीज 10 रूपिस में खरीदी और उसे बेच दिया फाइल में तो आपको क्या हुआ loss 5 रूपिस का loss हुआ आपने तो खरीदने के लिए ज़्यादा पैसे दिये थी लेकिन आपने बेची कम amount में तो होगा loss तो loss के case में जो cost price है खरीदने की कीमत है वो ज़्यादा होगी किस से? Selling price से तो loss is equals to cost price minus selling price यह होगा Now loss की value हमें पता है हमने find की x upon 5 cost price हमें find करना है प्राइस हमने क्या माना था? X Selling price हमारे पास है 13,500 यह ही है अब अगर हम इस टाम को इदर ले आते हैं X को Sorry minus का हो जाएगा minus 13,500 अलसियम लेंगे 5 into x 5x minus 13,500 5 x क्या आगे कुछ भी नहीं है 1 minus के 5 plus के 1 minus 4x upon 5 is equals to minus 13,500 negative से negative cancel हो जाएगा दोलो तरफ क्या है हमारे पास 13,500 multiply by 5 divided by 4 यह 5 इस तरफ जाके multiply होगा और 4 divide होगा अब हम चेक करते हैं 4,3's are 12, 15 4,3's are 12, 3, 30 4,7's are 28, 2, 20 4,5's are 20 multiply करेंगे double 3, 7, 5 multiply by 5 1,6,8,7,5 x क्या माना था हमने cost price therefore cost price of washing machine is equals to रुपे 16,875 तो cost price हमारे पास कितनी आ गई 16,875 clear है एक बार दुबारा से देखते हैं सबसे पहले हमें दिया था कि जूही ने एक वर्षिग मिशीन सेल की बेची कितने अमाउड में 13,500 में और उसे बारगिनिंग में 20% का लॉस हुआ सबसे पहले तो हम रुपीस में निकालेंगे कि उसे कितना लॉस हुआ लॉस परसंटेज 20 लॉस परसंटेज के लिए फॉर्मुला है लॉस अपउन कॉस प्राइस मुल्टिप्लाइबाइ रुपीस हमें आप इस केस में कॉस प्राइस नहीं पता हमें वहीं फाइंट करनी हैं तो हमने मान लिया कि उसने कितने की वाशिग मेशीन खरीदी थी एक्स रूपिस तो कॉस्ट प्राइज हो गया एक्स यह एक्स इधर जाके मल्टिप्लाइज होगा 20x डिवाइड़ बाई 100 20 इंटू 5 तो लॉस आ गया एक्स उपान 5 रूपिस अब लॉस कब होता है जिसी चीज़ पे अगर कॉस्ट प्राइज कि चैंच से जादा है तो लॉस is equal to cost price minus selling price cost price हमने माना x लॉस की value आई x पान 5 selling price हमें given है यह x इस तरफ आएजा sign change होगा minus x एलसे म लिया x 5 x 5 x minus एक्स के 5 plus के 1 minus 4 x upon 5 minus minus दोनो तरफ cancel हो गया यह 5 उस तरफ जाके होगा multiply और 4 आएगा divide. 4 से cancel किया. 4 1s are 4 and 3375 multiply by 5 16875 ये value आई X की. और X आम ने क्या माला था? Cost price of washing machine. Therefore cost price of washing machine is Rs. 16875 clear? कि अए आम आए आए कि अए आए